कुछ सालों से हम चाइना के aggressive behavior को देख रहे हैं चाहिए लद्दाख में war-like situation create करना हो या फिर सिक्किम अरुनाचल में stand-off वड़ाना हो और सबसे बड़ा challenge है इंडिया के लिए कि चाइना को इंडियन ओशियन में कैसे tackle किया जाए इसके लिए सबसे बड़ा option है quad group जिसे अब इंडिया को lead करने का समय आ गया है क्या है quad और quad कैसे चाइना को पूरे तरह से रोक सकता है यह सब आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में quad जिसे quadilateral security dialogue कहा जाता है या एक informal strategic dialogue group है जिसमें अभी भारत, अमेरिका, जपैन और उस्टेलिया सामिल है इस group को बनाने का idea जपैन के परधान मंतरी सिंजू आबे ने 2007 में दिया था लेकिन यह group इतना आगे नहीं बढ़ पाया क्यूंकि उस्टेलिया पे चाइना का heavy pressure के कारण और इंडिया भी उस समय चाइना के against कोई ally में खुल के सामिल नहीं होना चाहता था यह group actual में थोड़ा active 2017 में हुआ जहां पे एक new strategy बनाया गया कि कैसे Indian Ocean से लेके Pacific तक free navigation होना चाहिए इसका main budget था कि चाइना कई सारे artificial island बनाके free navigation को रोक रहा था देखो यह इतना असान नहीं है कि कोई भी देश पूरे तरह से चाइना के against खड़ा हो जाए क्यूंकि दुनिया के जादा तर देश कहीं ना कहीं चाइना के उपर depend है जैसे आप Australia को देखो तो Australia का total export का एक तिहाई सिर्फ चाइना में होता है Australia के university को सबसे जादा funding चाइना और Chinese students से होता है लेकिन coronavirus के बाद से Australia पूरे तरह से चाइना के खड़ा हो चुका है वहीं अगर आप Japan को देखो तो Japan का लेकिन Japan कभी भी नहीं जुकता चीन के सामने चीन के एक एक aggression का तगड़े तरक से जवाब देता है China और Japan में एक सबसे बड़ा dispute जो है वो Senkaku Island को लेके है जिस पे अभी control जैपान का है लेकिन China उसे अपना बताता है और जब जब चाइनीज सीप Senkaku Island के पास navigation के लिए चाता है जैपनीज नेवी अच्छे तरीके से उसे सबक सिखाता है और चाइना के नेवी को उल्टे पौँ भागना पड़ता है वहाँ से आप अगर अमेरिका को लो तो देखो चाइना का economy अमेरिका पे ही depend करता है चाइना दुनिया में सबसे ज़्यादा export अमेरिका को करता है टोटल एक्सपोर्ट का करी 20 फिजदी अमेरिका में होता है अमेरिका चाइना के एकोनोमी और गुरूर दोनों को जब चाहे तब तोड़ सकता है आते हैं भारत पे आखिर क्या बात करें भारत को लेके भारत इतना बड़ा और पावर्फुल कंट्री होके भी एक भीगी बिल्ली की तरह बैंके बैठे रहता है और डरता रहता है कि चाइना हम पे एकोनोमी जो चाइना पे डिपेंड करता हो चाइना के टॉप 10 एक्सपोर्ट कंट्री में भारत आता है और देखो तो हर डेश के लिए सिक्योरिटी सबसे इंपोर्टेट होना चाहिए चाइना हमें almost हर तरफ से घेर चुका है पूरे दुनिया में चाइना का सबसे aggressive policy इंडिया को लेके है चाहे वो समुद्री सीमा को लेके हो या फिर जमीनी सीमा हर तरफ से चीन भारत को घेरते जा रहा है इसी बज़ा से इंडिया को चाइना के खिलाब सबसे जादा aggressive होने की जवरत है देखो चीन भी समस्ता है भारत उसके लिए कितना important है खास करके उसके economy के लिए इसलिए भारत को हर मोर्चे पे अब खुलके बोलने की जवरत है चीन ने पहले South China Sea में धीरे धीरे expansion किया पहले एक artificial बनाया और अब तो पूरा South China Sea को अपना ही मानता है चाइना का presence अब Indian Ocean में बहुत तेजी से बढ़ रहा है जो भारत के लिए एक गंभीर खत्रा है क्योंकि भारत का एनरजी का जवरत और समान सब इसी रूट से होके जाता है देखो इंडिया को आगे आके Quad Group को और मजबूत और effective बनाना चाहिए चारो देश लगातार समुद्र में exercise करे और petrolling करे इंडियान ओशियन से लेके Pacific Ocean तक उसके साथ Quad Group को सारे आसियान कंट्री को भी एक साथ लाने की जोरत है आसियान कंट्री सब चीन से परिशान है लेकिन economic hit के कारण वो चीन के खिलाब बोलते नहीं है जादा चैलेंज बहुत बढ़ा है भारत के सामने और भारत का रा असान तभी होगा जब Quad Country एक साथ आके पूरे 100% effort से काम करें क्यूंकि चाइना को Quad के सामने जूकने के अलावा कोई दूसरा option नहीं है क्यूंकि चाइना कभी भी एक साथ इतने बड़े 4 सूपर पावर को नहीं जेल साथ